तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले bigg boss के बारे में। तो गाइस कल elvish yadav का मीटअप था जहां पर काफी सारे यूट्यूबर्स आए थे, बट not only YouTubers, उनके tens of thousands of fans भी वहां पहुंच गए एंड माहौल कुछ ज्यादा ही क्रेजी हो गया। इतना ज्यादा क्रेजी हो गया, इतना ज्यादा भीड़ हो गया कि eventually police had to get involved and उनको ये शो कैंसिल करवाना पड़ा। जी हाँ गाइस, कुछ सीन्स मैं आप लोग को दिखा देता हूं। एंड पूरब झा भी उधर गए थे, तो उसके बारे में बात करते हुए उन्होंने अपने इंस्टाग्राम में ये कहा था,
भाई भाई मतलब इतनी ज़्यादा भीड़ आई हुई थी और अनकंट्रोलेबल, मतलब कोई बंदा कोऑर्डिनेट ही नहीं करना चाह रहा, पुलिस वाले आ गए सब लोग। भाई मैं कल रात से मैंने सब कुछ प्रिपेयर किया था कि मुझे क्या करना है, क्या परफॉर्म करना है, कैसे आप लोगों के साथ मजे करने हैं, सब भाई सब बेकार हो गया। स्टेज तोड़ दिया भाई बंदों ने, मतलब लिटरली लाइट्स वाइट्स तोड़ दिए बंदों ने। भाई हम तुम लोगों के लिए आए थे यार, आ भी नहीं पाए, मिल भी नहीं पाए, हमारा इतना मन था, पता नहीं अब क्या होगा क्या नहीं।
elvish yadav के फ्रेंड लक्ष्य भी ये ट्वीट करके बोले, history created, over 100 K people join to support Elvish Yadav, this is the power of system army, the real भाईचारा, thank you for all your love and support. अब मीटअप में तो उनका सपोर्ट मिला ही, but a couple of days ago कुछ elvish yadav fans अपना गाड़ी वगैरह निकाल के कुछ रैली किए थे इन सपोर्ट ऑफ हिम। अब अपेरेंटली ये वीडियो काफी ज्यादा वायरल जाने लगा था and according to some reports कुछ स्टंटबाजी वगैरह भी करी जा रही थी, तो इसके वजह से पुलिस ने तीन गाड़ी को सीज कर लिया था। But anyways guys, finale week is here and the final voting has started. जी हाँ, सब कुछ भूल जाओ यार, पास्ट में जो भी हुआ, now this is the moment that matters. अभी का वोटिंग सबसे ज्यादा मैटर करता है क्योंकि अभी इससे ही विजेता को चूज किया जाएगा। आप अपने फेवरेट कंटेस्टेंट के लिए वोट कर सकते हो जियो सिनेमा ऐप में जाके, बट हाँ, एक पर्टिकुलर टर्म एंड कंडीशन है वोटिंग को लेकर जिसके बारे में काफी सारे लोग बात कर रहे हैं। आपको पता होगा जियो सिनेमा ऐप में मल्टीपल वोटिंग करने का एक फीचर है, बट अगर हम लोग उनके वोटिंग के टर्म्स एंड कंडीशंस को ओपन करके देखेंगे तो यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि according to the rules and regulations the maximum number of votes one can cast for one housemate through one login ID is limited to one vote. मतलब कि एक लॉगिन आईडी से आप एक कंटेस्टेंट के लिए एक ही वोट डाल सकते हो। बट यस, जियो सिनेमा वालों ने मल्टीपल वोट्स का फीचर दिया है तो उसके पीछे भी शायद कुछ रीजन होगा। तो just to be on the safe side आप मल्टीपल आईडी से वोटिंग तो कर ही सकते हो, बट मल्टीपल वोट्स भी करते रहना। ऐसा सिमिलर मैसेज Triggered Insaan भी अपने स्टोरी में दिए।
ऑल्सो गाइस, कुछ लोग मुझे ये बता रहे हैं कि शायद एक आईडी से एक ही वोट अलाउ होने वाला है, तो उस केस में भी जो हम कर रहे हैं लाइक दस दस पचास पचास वोट तो वो हम डाल ही देते हैं, लेकिन उसके अलावा ये भी ट्राई करो कि तुम्हारे घर वालों के जिनके पास फोन है उन सबके फोन भी ले लो, मम्मी पापा चाचा चाची जितने तुम्हारे पड़ोस के बच्चे हैं उन सबके फोन भी छीन के उससे भी वोट डाल दो, ठीक है, ताकि हम हर तरफ से कवर्ड रहें।
Not only this, Triggered Insaan अपने भाई को सपोर्ट करने के लिए कल अपने सेकंड चैनल में लाइव भी आए थे एंड वहां पर वो अपने आगे के प्लान्स को लेकर थोड़ा सा बातचीत किए। आप खुद सुन लीजिए उन्होंने क्या कहा।
और कौन आने वाला है लाइव पे भैया?
सो, अभी पता चल जाएगा तुम्हें, कल पता चल जाएगा। अगर तुम लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हो तो तुम्हें कल इंस्टाग्राम पे पता चल जाएगा कि क्या क्या प्लान है। कल का जो प्लान है और परसों का प्लान है, कुछ क्रेजी हो रहा है, कुछ ऑब्वियसली अपनी तरफ से हम भी ट्राई कर रहे हैं जितना हमारे बस की होगी वोट करवा पाना, जिससे आता है वोट डालो।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं Avinash के बारे में। तो Avinash फिर से यूट्यूबर्स वर्सेस एक्टर्स वाले चीज के बारे में बात की है। जहां गाइस उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि YouTubers call themselves a community that they have brought to Bigg Boss, but these guys are just a community, but we are an industry. They have this kind of arrogance with this amount of fame. What would happen if they have a career like me और Pooja Bhatt? I think they need to have a larger perspective on life and success. भाई साहब उनका ये वाला लाइन काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल हो सकता है। वो यूट्यूबर्स को एक कम्युनिटी मानते हैं, not an industry. लगता है अभी भी वो यूट्यूबर्स का पावर नहीं समझे। बट एनीवेज चलिए बात कर लेते हैं कि कल क्या क्या इंसिडेंट्स हुए। फर्स्ट ऑफ ऑल, क्या fukra insaan MC Stan के अगेंस्ट कुछ बोल दिए? जहां गाइस बेसिकली कल के लाइव फीड से एक क्लिप वायरल जाने लगा था जहां पर बेसिकली fukra insaan, जिया, elvish ये लोग बात कर रहे थे about Bigg Boss winners and उसी के कॉन्टेक्स्ट में fukra insaan एक सेंटेंस बोल देते हैं, there have been people in the show who did nothing but won the show, I won't name them. मतलब कि शो को कुछ ऐसे लोग भी जीते हैं जो कि शो में कुछ किए नहीं थे। मैं नाम नहीं बताऊंगा बट आप लोग समझ जाओ। अब पता नहीं क्यों लोग अज्यूम करने लगे कि वो ये MC Stan को बोल रहे हैं, तो इस वजह से ये वाला क्लिप वायरल जाने लगा एंड कुछ MC Stan फैंस की तरफ से उनको हेट भी मिल रहा था। बट fukra insaan के जो पर्सनल फ्रेंड्स है जिनका पर्सनली इस टॉपिक पर बात हुआ है उनसे, उन्होंने इस चीज से रिलेटेड Clarification दिया। जैसे कि मैक्सटन ने ये कहा, Fukra Insaan was the guy who made me watch MC Stan in last Bigg Boss. He used to talk about him a lot in a respectful manner, but some people spreading false narrative to use MC Stan कट्टर fan following against him. And ऐसा सिमिलर चीज कल का लौंडा भी ट्वीट करके बताया, Fukra Insaan supported Stany during Bigg Boss 16 and we used to sit together discussing about the raw and real personality about Stan and how he deserves to win the show. आगे उन्होंने कहा कि fukra insaan के ये वर्ड्स MC Stan के लिए नहीं थे, but it was probably for the Bigg Boss OTT season 1 winner, क्योंकि वो सपोर्ट कर रहे थे प्रतीक सेजवाल को एंड he personally felt कि उनको वो शो जीतना चाहिए था instead of the actual winner, वो खाली फॉलोइंग के वजह से जीती थी। एंड यार कुछ लोग ये भी पॉइंट आउट करके दिखाने लगे कि MC Stan के सपोर्ट में fukra insaan कुछ ही महीनों पहले वीडियोस भी बनाए हुए, जैसा कि आप देख सकते हो। एनीवेज इसके बाद pooja bhatt fukra insaan को अप्रिशिएट भी की एक चीज के लिए। जी हाँ, pooja bhatt ओपनली कैमरा के सामने आकर fukra insaan के बारे में बात करते हुए ये बोली, इस घर में अगर किसी ने मुझे टक्कर दी है तो उसने दी है and I am grateful to him for that. और जब वो कहते हैं कि आपके अंदर कोई बात है और मैं चाहूंगा एक दिन कि मैं आपकी तरह वो ऑरा को डेवलप कर पाऊं, तो उससे बड़ी बात क्या हो सकती है। तो I think मुझे कल रात ही मुझे ट्रॉफी मिल गई, so thank you Abhishek. Basically Fukra Insaan Pooja Bhatt को जाकर उनके ऑरा को लेकर प्रेज किए थे कि उनका ऐसा ऑरा डेवलप हो गया है कि लोग अपना ओपिनियन शेयर करने से उनके सामने थोड़ा सा सोचने लगते हैं। तो यही सुनकर pooja bhatt को बहुत ज्यादा अच्छा लगा। Now coming to a serious topic, Fukra Insaan कल elvish yadav से बिल्कुल भी खुश नहीं थे। जहां गाइस इन दोनों के बीच में एक बहुत ही सीरियस कॉन्वर्सेशन हुआ जो कि एक डेढ़ घंटा लंबा था। मैं अगर आप लोग को एकदम पॉइंट टू पॉइंट और एग्जैक्ट कॉन्वर्सेशन बताऊंगा तो बहुत ही ज्यादा लंबा हो जाएगा ये वीडियो, तो मैं आप लोग को एकदम कंप्रेस्ड वर्जन इसका बताता हूं। अगर इस पूरे सिचुएशन को अगर समराइज करना पड़े तो it's basically clash of opinions कि elvish yadav का एक different point of view and personality है, वैसे ही fukra insaan का भी एक different point of view and personality है। स्टार्ट ये तब हुआ जब elvish yadav एंड pooja bhatt के बीच में वही वाइल्ड कार्ड वाले टॉपिक को लेकर बातचीत चल रहा था। तब उन्होंने pooja bhatt के साथ ये चीज शेयर किया कि ये जो वाइल्ड कार्ड वाला स्टेटमेंट बोले fukra insaan, वो सुनने के बाद वो थोड़ा सा एनालाइज करने लगे इस टॉपिक को, एंड एनालाइज करने के बाद उनके हिसाब से ये वाइल्ड कार्ड वाला डिस्कशन इसलिए उठ रहा है कि वो चार हफ्ते कम बिताए घर में कंपेयर टू अदर्स। बट क्या इस एक्स्ट्रा चार हफ्तों में fukra insaan कुछ ऐसा अलग किए जो कि वो अपने फर्स्ट फोर वीक्स में किए थे? उनके मन में ये सवाल आया। सेकेंडली elvish yadav को लगा कि fukra insaan कभी कभी अपना ओपिनियन देने के लिए जबरदस्ती ओपिनियन देते हैं। इसके बाद जब fukra insaan उनके कॉन्वर्सेशन को ज्वाइन किए, उन्होंने डिसएग्री किया विद his opinion and कुछ देर बाद उन दोनों के बीच में इस टॉपिक को लेकर सीरियस डिस्कशन हुआ। वाइल्ड कार्ड के बारे में fukra insaan अपना वही सेम ओपिनियन शेयर किए कि जो डे वन से आया एंड जो चार हफ्ते के बाद आया उनका गेम पूरा अलग है, it's a bit tougher जो डे वन में आया। सेकेंडली वो जो जबरदस्ती ओपिनियन शेयर करने वाला चीज है उस पर fukra insaan बिल्कुल भी अग्री नहीं किए। उन्होंने कहा कि वो जबरदस्ती कभी अपना ओपिनियन शेयर नहीं करते हैं, उनको जो चीज गलत लगती है उसके खिलाफ वो खड़े होते हैं एंड अपना ओपिनियन शेयर करते हैं। एक और बढ़िया चीज उन्होंने पॉइंट आउट करके बताया कि जैसे elvish yadav एक प्योर एंटरटेनर है, उनका एक अलग पर्सनैलिटी है एंड वो वैसे ही रहते हैं। सिमिलरली fukra insaan अपने गेम को इस तरीके से खेलते हैं, उनका भी एक अलग पर्सनैलिटी है। थर्डली pooja bhatt को टक्कर देने वाले चीज को लेकर भी elvish yadav अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखे कि उनके हिसाब से fukra insaan अगर pooja bhatt को कुछ बोल देते हैं तो वो टक्कर देना नहीं होता है, क्योंकि ऐसे बोलने को तो कोई भी कुछ बोल सकता है। उनके हिसाब से टक्कर देना वो होता है कि जैसे pooja bhatt ने अपना एक ऑरा डेवलप किया है कि सामने वाला अपना ओपिनियन देने से दो बार सोचे, वैसे ही fukra insaan भी अगर अपना ऑरा डेवलप करे तभी वो टक्कर देने की बात हुई। अब इस ओपिनियन में fukra insaan भी elvish yadav से डिसएग्री किए कि नहीं, उनके हिसाब से टक्कर देने का ये डेफिनेशन नहीं हुआ, क्योंकि अगर ऐसा होता तो बाकी हाउसमेट्स भी pooja bhatt जब गलत होती है वो भी स्पीक आउट करते हैं। इसके बाद एक और पुराना चीज elvish yadav पॉइंट आउट करके बताया, आप लोग को याद होगा एक टास्क हुआ था जहां पर pooja bhatt कास्टिंग डायरेक्टर बनी थी एंड उनको सभी हाउसमेट्स को कुछ रोल्स देने थे, तो उसमें से कुछ रोल्स थे हीरो, हीरोइन, हीरो का दोस्त। तो जब abhishek और elvish के बीच में डिस्कशन चल रहा था कि वो एक दूसरे को क्या रोल्स देंगे, तो fukra insaan बोले थे कि वो elvish को हीरो का दोस्त का रोल देंगे। elvish को यह चीज थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा था एंड उसी समय वो बोले भी थे abhishek को कि मैं सेकंड लीड नहीं प्ले करता। उनके हिसाब से अपने दोस्त को ऐसे डायरेक्टली बोल देना कि तू हीरो नहीं है वो थोड़ा सा गलत है। But once again clash of opinions, Fukra Insaan के हिसाब से सब लोग अपने आप को हीरो मानते हैं, तो इसीलिए वो elvish yadav को हीरो का दोस्त रेफर किए थे। बट यहाँ इन दोनों के बीच में काफी बढ़िया डिस्कशन हुआ, कुछ लड़ाई झगड़ा नहीं था ये। एज I said दोनों का different point of view and personality है, वो लोग दोनों अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर रहे थे, that's it. But एक चीज में दोनों अग्री किए कि भले उन दोनों के पर्सनैलिटीज अलग है, but at the end of the day ये शो है अबाउट बीइंग रियल एंड यहाँ पर elvish yadav भी अपने पर्सनैलिटी के हिसाब से रियल रह रहे हैं एंड fukra insaan भी अपने पर्सनैलिटी के हिसाब से रियल रह रहे हैं। तो यहाँ आफ्टर this finalist से पहले एकदम लास्ट एविक्शन हुआ एंड जिया गॉट एविक्टेड। तो आप अपने स्क्रीन में इस सीजन के फाइनलिस्ट को देख सकते हो। किसके लिए वोट करने वाले हो मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं कैरी मिनाटी के बारे में। तो कैरी मिनाटी अपना एक नया सॉन्ग को अनाउंस कर दिए। जी हाँ, काफी टाइम से उनका नया गाना नहीं आया था, बट इस चीज के बारे में बात करते हुए उन्होंने ये कहा, new song Jalwa releasing on Friday 11 August 2023। बहुत टाइम लग गया बट फाइनली ये आ रहा है। सिमिलरली पुनीत सुपरस्टार भी अपना एक सॉन्ग को अनाउंस किए जिसका नाम होने वाला है bigg boss. इसका डेट तो उन्होंने नहीं दिया, कैप्शन में लिखा हुआ है बस कमिंग सून। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं gadar 2 मूवी के बारे में। तो क्या gadar 2 पठान को इस चीज में बीट कर दिए? जहां गाइस आप लोगों को पता होगा कि gadar 2 इस हफ्ते रिलीज होने ही वाला है एंड उसके अराउंड हाइप भी काफी ज्यादा क्रिएट हो रहा है। बट कल ये मूवी के अराउंड ये रिपोर्ट आया कि एक पर्टिकुलर चीज में वो पठान को भी पीछे छोड़ दिए। नेशनल चेन्स में तो उनका काफी बढ़िया बुकिंग हो ही रहा है, but B and C tier single screen में उनका काफी ज्यादा बढ़िया एडवांस बुकिंग्स आ रहा है। इतना बढ़िया आ रहा है कि पठान को भी वो पीछे छोड़ दिए इसमें। एनीवेज टॉकिंग अबाउट पठान, तो करण जौहर ने रिवील करके बताया कि अपेरेंटली shah rukh khan ने अपने ब्रह्मास्त्र कैमियो के लिए एक पैसा भी नहीं लिया था। जहां guys in a recent interview Karan Johar इस चीज के बारे में रिवील करते हुए बताया कि shah rukh khan ब्रह्मास्त्र के कैमियो के लिए 18 डेज शूट किए थे, पूरे डेडिकेशन थे एंड वो इस चीज के लिए फीस भी नहीं लिए थे। And talking about shah rukh khan, तो आप लोगों को पता ही होगा उनका डॉन फ्रेंचाइजी कितना ज्यादा पॉपुलर है। बट कल ये चीज फाइनली कंफर्म हो गया कि don 3 में रणवीर सिंह होने वाले हैं एंड shah rukh khan नहीं होंगे। एक्सेल मूवीज ने ऑफिशियली एक टाइटल अनाउंसमेंट कर दिया जिसमें कि हम लोग देख सकते हैं कि रणवीर सिंह थे and yeah he will play the lead role. But इस मूवी में लीडिंग लेडी का रोल कौन निभाने वाली है? वेल बताया जा रहा है कि Kiara Advani might be the one. जी हाँ, ये कंफर्म news तो नहीं है बट कुछ रिपोर्ट्स बता रहे हैं कि जिस दिन ये टाइटल अनाउंसमेंट हुआ था उसी टाइम के आसपास कियारा आडवाणी को एक्सेल एंटरटेनमेंट के को फाउंडर के ऑफिस के आसपास स्पॉट किया गया था। तो शायद वो कुछ मीटिंग वगैरह के लिए गई होगी, नो वन नोज। बट यार don 3 के टाइटल अनाउंसमेंट को देखकर काफी सारे रिएक्शंस आए। फर्स्ट ऑफ ऑल थगेश ने कहा, no one can replace shah rukh khan as Don, but I am sure Ranveer is the only actor who can pull it off, he will make the character his own. Then Anmol Jamwal कहे, with all due respect this was a very mid promo for an iconic franchise. PJ explained भी कहे, don 3 टाइटल अनाउंसमेंट में। एंड बीएनएफ टीवी कहे, I nominate him for Don 3। Anyways चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले एक वायरल वीडियो के बारे में। गाइस आप बाइक वगैरह चलाते वक्त हेलमेट तो पहनते ही होंगे, बट क्या आप अपने घर या फिर ऑफिस में हेलमेट पहन के बैठते हैं? नहीं ना। वेल एक गवर्नमेंट ऑफिस से एक वीडियो वायरल जा रहा है जहां पर आप देख सकते हो कि वहां के काम करने वाले को हेलमेट पहनकर वर्क करना पड़ रहा है। क्यों? इसका रीजन बताया जा रहा है कि बिल्डिंग इतना पुराना हो गया है एंड उसका कंडीशन इतना खराब हो गया है कि बीच बीच में कुछ कुछ टूट के गिर जाता है, तो उसी से बचने के लिए वो लोग हेलमेट पहन के बैठे हुए। बट एनीवेज चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल रूही चतुर्वेदी ने कंप्लीट कर चुके हैं 100 के सब्सक्राइबर्स, then BDE ने कंप्लीट कर चुके हैं 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स, then अनंत रस्तोगी ने भी कंप्लीट कर चुके हैं 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स, then Tarak Mehta का उल्टा चश्मा बाल गीत मराठी को मिल चुका उनका silver play button, and finally फेस मी गेमिंग को भी मिल चुका उनका silver play button. So many many congratulations to all of them. तो चलिए अब एक इंटरनेशनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं लिल टे के बारे में। नाउ शायद आप इनको नहीं जानते होंगे, बट इनसे रिलेटेड कल एक बहुत ही शॉकिंग news आया। बेसिकली बहुत सालों पहले she was a popular influencer, इनके अराउंड बहुत सारे वीडियोस बनते थे, बहुत मीम्स बनते थे, बट अचानक से वो इंटरनेट से गायब हो गई थी। Now fast forward to yesterday, कल अचानक से उनके अकाउंट से ये अपडेट आया दैट लिल टे एंड उनके ब्रदर हैव पास्ड अवे। बहुत ही दुख के साथ उन्होंने ये डेवास्टेटिंग news शेयर किया एंड वो बताया कि इससे रिलेटेड इन्वेस्टिगेशन चल रहा है अभी। अब ये अचानक से सुनकर पूरा इंटरनेट शॉक हो गया। बट then कुछ लोग इससे रिलेटेड कुछ चीजें नोटिस करने लगे, जैसे कि लिल टे के चैनल को अगर हम लोग ओपन करेंगे तो उनके अबाउट सेक्शन में क्लियरली लिखा हुआ है हेल्प मी। अब एक बंदे ने रिसर्च करके बताया वे बैक टाइम मशीन को ओपन करके ये कल परसों का नहीं है, दो महीना पुराना है। बट स्टिल इसके बाद ये भी news आया जब एक इंसाइडर ने लिल टे के फादर को अप्रोच किया and he asked for a statement, तो उनके फादर ने डिक्लाइन कर दिया था बोलने से कि एक्चुअली में she has passed away और नॉट. सेकेंडली लिल टे के फॉर्मर मैनेजर को भी किसी ने अप्रोच किया तो उनके तरफ से भी कोई क्लियर स्टेटमेंट नहीं आया। अब पता नहीं यार what's going on, but hopefully इसके अराउंड सीरियस इन्वेस्टिगेशन चल रहा है एंड हम लोग को जवाब मिले। तो या तो चलो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। news सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। तो ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.